घर में किसी भी जानवर का अनायास आना कुछ सुब या फिर कुछ असुब संकेत हो सकते हैं। इसी प्रकार देखा जाता है कि कववा यदि घर में आकर अगर आपके घर में आकर बोले तो यह जीवन के लिए कुछ नकुछ सुभ या फिर कुछ नकुछ अशुब संकेत माना जाता है तो चलिए आईए आज के इस वीडियो में आज हम जानते हैं कि घर में कववा का आना कौन सा सुब संकेत देता है और कौन सा असुब संकेत देता है वैसे तो कववे का घर में आने से बहुत सारे सुब और असुब संकेत होते हैं हजारो लेकिन आज मैं आज के इस वीडियो म तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, चलिए जादा देर नहीं करते हैं, हम लोग जानते हैं, वो दस कारण, वो दस संकेत, सुबह संकेत और असुबह संकेत, जो बहुत ही आपके लिए काम की होने वाली है, यात्रा पर निकलते समय घर में कववे का आना, ये एक संकेत होता है, यदि आप किसी बड़ी यात्रा पर जाने वाले हैं, और आपके घर में कववा आकर जोड-जोड से बोले, तो इसका मतलब यह है कि आपकी यात्रा सफल होने वाली है, दरसल ये इस बात का भी संकेत आपको देता है, कि आपके जीवन में कोई बड़ा बदल आने वाला है, जो आपके लिए सुभ्व होगा, यदी कवः, यात्रा पर जाने वाले व्यक्ति की मुह की तरफ बोले, तो आपकी किसी अभिन्द मित्र से आपकी भेठ होने वाली है, या फिर आप उसे मिलने वाले है, यदी कोई किसी नौकरी के इंटर्व्यू के लिए झा अगर आपके घर में कई कववे जुंड में इकठा हो जाए और तेजी से अगर बोले तो समझ लो कि आपको सतर को होने की आउशकता है ये कववे किसी अनहोनी का संकेत आपको दे रहें यह इस बात का संकेत भी हो सकता है कि आपके परिवार में कोई बड़ा संकट या फिर को को संकेत है यदि आपके घर में कववा दक्छिन दिशा की और बैट कर बोलता है तो यह एक सुब संकेत माना जाता है यह इस बात का भी संकेत है कि आपके पितर आपसे नाराज है और घर में पित्री दोस भी हो सकता है चौथा कववे का सरीर पर बैठना ये बहुत ही सामाने नहीं है कभी कभी किसी के साथ ये घटना घटती है लेकिन यह भी एक संकेत आपको मिलते है इससे भी तो अगर आप कभी भी अनायास ही आपके सरीर पर कववा अगर बैठ जाए तो यह एक बड़ा अपसकुन मना जाता है और यह इस बात का संकेत देता है कि आपको मांसिक तनाव मिलने वाला है आपके कैरियर में आपको असफलता मिल सकती है और कोई बड़ी बीमारी भी आपको हो सकती है पांचवा फिफ्त रोटी खाता हुआ कववा अगर दिख जाए तो यह भी बहुत बड़ा संकेत माना जाता है अगर आप अपने घर में कववे के लिए रोटी या कोई भी खाने की सामगरी अगर रखते हैं और कववा आकर उससे खा लेता है तो समझ लिजए कि आपकी कोई मनो कामना है पूरी होने वाली है आपको धन लाव होने वाला और किसी बड़े काम में आपको सफलता मिलने वाली है दरसल कववे का रुटि खाना इस बात का ही संकेत है कि आपके पूरवज आप से प्रसंद है और घर के सभी दोस्थ दूर होने वाले है छठा ये बहुत ही सिंपल नहीं है बहुत ही आसान नहीं है कि कववे का अंडा घर पे मिलना तो ये बहुत ही मुश्किल से हो पाता है लेकिन अगर ऐसा किसी के साथ अगर होता है तो समझ लो की एक संकेत है अगर आपके घर में कभी भी कोई कहीं भी कववे का अंडा मिल जा अगर आप संतन प्राप्ति की एक्षा रखते हैं तो हो सकता है कि आपके घर में वो संकेत आपको मिल रहा है और समझ लेजिए कि यह बहुत ही जल आपके घर में किलकारिया गुंजने वाली है सातवा कववे का पानी पीना यह भी एक संकेत है यह बहुत लोगों को दिखता भी है अगर आप घर की छट में या बलकनी में पानी रखते हैं और कववा आकर यह पानी पी ले तो समझ लेजिए कि आप बहुत जल्दी ही बहुत जल्दी माला माल होने वाले हैं वैसे गर्मियों के मौसा में आपको पंचियों के लिए चाहती या खुले हिसे में पानी जरू रखने चाहिए। ऐसा करना बहुत ही पुन्ने का काम माना जाता है। आठवा, उदास अवस्था में कववा को देखना या भी एक संकेत होता है। यह अगर ऐसा आपको दिख जाए तो यह उस घर के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। यह इस बात का संकेत देता है कि आपके घर में कोई बड़ी घटना होने वाली है। जो आपके जीवन में नकर आतमक बदलाव ला सकती है। इसके लावा घर में बिमार कोई आकर बैठे तो यह भी बिमारी का संकेत आपको देता है। 9. ना इंत वाला जोडे में कोई का आना भी बहुत ही बढ़ियां संकेत है। बहुत ही अच्छा संकेत है। इससे समझ लो कि आपके घर में जल्द ही सहना ही बजने वाली है। 10. प्रात्यकाल उत्तर या फिर पूरव दिशा में कोई का बोलना यह भी बहुत बड़ा संकेत होता है। यदि आपके घर में सुबह सुबह ही उत्तर या फिर पूरव दिशा में कववा बोलता है। यह इस बात का संकेत है कि आपके घर में किसी भी अतिति का आगमन होने वाला है। अनायास ही कववा बोलता है लेकिन अगर आप उत्तर या फिर पूरब दिशा में कववा बोलता वा नजर आए तो ही समझ जाना कि आपके घर में कोई आतिती आने वाला या आपके लिए सुभ संकेत है क्योंकि आपकी मुलाकात किसी अभिन मित्र से हो सकती है या फिर आपके ब्हिएवे बिग्ड हुए काम बनाने में मदद करने वाली है वैसे लो तो ऐसे ही हम अपने अपको इस वीडियो में आज 10 कववा से जुड़ी 10 सुभ संकेत आपको बताए हैं तो आपको ये वीडियो कैसा लगा बताना नीचे कमंट कर करो इस वीडियो को यार शेयर करो वाटसाप फेस्बूक जहां भी शेयर करो और चैनल पर नए हो जैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाल आगन को प्रेस करके र